देर रात बांका में कांवरिया श्रद्धालु की हत्या कर दी गई। घटना कटोरिया थाना क्षेत्र के कटोरिया देवघर मुख्य मार्ग कांवरिया पथ के छपरिया धर्मशाला के निकट की है। घटना की जानकारी कटोरिया थाना पुलिस को मिलते ही बेलहर एसडीपीओ राजकिशोर कुमार, इंस्पेक्टर बबलू कुमार, थाना अध्यक्ष अरविंद कुमार राय सहित काफी संख्या में पुलिस बल घटनास्थल पर पहुंची और छानबीन की एवं रात्रि एक बजे से लेकर चार बजे तक डॉग स्क्वाड की टीम पहुंचकर हत्यारे की जानकारी लेने की कोशिश की। मृतक कांवरिया बम की पहचान झारखंड धनबाद जिला के टुंडी थाना क्षेत्र के बेहरा गांव निवासी विकास मंडल के 22 वर्षीय पुत्र आशीष मंडल के रूप में हुई है। मिली जानकारी के अनुसार कांवरिया बम शौच के लिए जंगल की ओर झाड़ी में गए हुए थे, जहां घात लगाए बदमाश ने उनका मोबाइल छीनने की कोशिश की। दोनों में हाथापाई होने के बाद कांवरिया बम के गला पर चाकू से प्रहार किया, जिसे अस्पताल ले जाने के क्रम में चिकित्सक ने मृत घोषित कर दिया। कांवरिया श्रद्धालु हत्या के मामले में बांका पुलिस अधीक्षक doctor Satyaprakash, Belhar SDPO Rajkishore Kumar, inspector Bablu Kumar, थाना अध्यक्ष अरविंद कुमार राय ने घटनास्थल का जायजा लिया और घटना में शामिल अपराधियों की धरपकड़ के लिए मोबाइल जांच पड़ताल की जा रही है। घटना बहुत ही सोची समझी की गई है। कांवरिया बम शौच के लिए बैठे थे, उसी वक्त पीछे से पकड़कर अपराधी ने वार किया और भागने के क्रम में दो तीन जगह खून का धब्बा जमीन पर पड़ा हुआ है। पुलिस सभी बिंदुओं पर छानबीन कर रही है।
हाँ सर, बताया जाए कांवरिया हत्याकांड में क्या हुआ?
हाँ, ये जो है कल घटना ऐसी घटी है, इन लोगों ने बताया मोबाइल लूटने के प्रयास में मामला अभी हम लोग जांच कर रहे हैं। एफएसएल की टीम भी इसको उठाई है और लोगों की गवाही भी ले जाएगी। अब इसको देखने से तो अभी प्रथम दृष्टया थोड़ा मामला तो कुछ भी निकल सकता है, तो इस लेकर के हम लोग अभी पूरा जांच कर रहे हैं। जांच करने के बाद जो आएगी आप लोग को बता देंगे।
भागलपुर के गोराडीह थाना क्षेत्र में 15 जून को अपराधियों ने सुमेश मंडल की हत्या कर दी थी। इसके बाद पुलिस ने इस हत्याकांड में शामिल अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया है। भागलपुर के सिटी एसपी श्रीराज ने बताया कि इस हत्याकांड में एक नामजद अभियुक्त था और तीन अज्ञात अपराधी शामिल था, जिसमें नामजद अभियुक्त को गोराडीह पुलिस ने पूर्व में ही गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था। इसके बाद गिरफ्तार अपराधी की निशानदेही पर गोराडीह थाना पुलिस और डीआईयू की टीम ने सत्तन यादव, विनोद दास और रंजीत वर्मा को गिरफ्तार कर लिया। तीनों अपराधियों ने अपना अपराध भी स्वीकार कर लिया। आपको बता दें कि सत्तन यादव पूर्व में भी भागलपुर के कई थानों का अभियुक्त है।
जून को सुमेश मंडल हत्याकांड हुआ था, जिसमें इस केस का सफल उद्भेदन किया गया है और इस पूरे टीम ने, जिसमें संजय कुमार सिंह थानाध्यक्ष गोराडीह, डीआईयू की पूरी टीम, रंजीत कुमार प्रभात, सुशील राज, एजाज रिजवी, भानु प्रताप सिंह, इन्होंने पूरे इस कांड का सफल उद्भेदन करते हुए तीन लोगों को गिरफ्तार किया है, तीन अपराधियों को, जिसमें पहला सतन यादव, पिता स्वर्गीय मोती यादव, भयगांव, दूसरा रंजीत वर्मा पिता वासुदेव वर्मा, तीसरा विनोद दास पिता फागू दास, ये सभी जो है गोराडीह थाना के ही रहने वाले हैं। इन तीनों को गिरफ्तार किया गया और सत्तन यादव के घर से जो मृतक का मोबाइल था उसको भी बरामद किया गया है। इस तरह से ये कांड का सफल उद्भेदन किया गया है। और अब तक पूर्व में भी एक व्यापारी मंडल को जो नामजद अभियुक्त थे उनको भी गिरफ्तार किया गया था। तो कुल मिलाकर ये चार लोगों ने मिलकर ये हत्याकांड किया था सुमेश मंडल को, इसमें गोराडीह थाना में अंठावन चौबीस केस भी दर्ज हुआ था। और घटना का जो कारण यह निकल के आया है कि दो कारण निकल के आया है कि व्यापारी मंडल से एक तो उनका ज़मीनी विवाद भी था और इसमें जो रंजीत वर्मा जो है अभियुक्त जो पकड़ाए हैं, इनके पत्नी से छेड़छाड़ का भी मामला निकल के आया है, जैसा कि सत्तन यादव ने बताया। हत्या करने में सत्तन यादव मुख्य रूप से, चूँकि सत्तन यादव का पुराना आपराधिक इतिहास रहा है, जो कि गोराडीह थाना कांड संख्या एक सौ चौंतीस बीस जो डकैती और आर्म्स एक्ट, एक सौ तेईस बीस जो लूट कांड, सात सौ इक्यासी पाँच ततारपुर का जो कि डकैती और आर्म्स एक्ट, मुजाहिदपुर का छियासठ उन्नीस जो कि आर्म्स एक्ट, हंसडीहा जो दुमका थाना है उसमें चार बाईस जो कि हत्या एवं आर्म्स एक्ट से संबंधित है। तो कुल पांच आपराधिक इतिहास सतन यादव का है जो पुराना क्रिमिनल है, तो इसको हायर किया गया और इसके द्वारा जो है हत्या की गई थी। इसके एवज में इसने बीस हज़ार रुपया जो है बड़ा प्राप्त भी किया है रंजीत या, रंजीत वर्मा और व्यापारी मंडल के द्वारा दिया गया था इसको। तो इस ये पूरे टीम को जो है इस चीज़ के लिए पुरस्कृत किया जाएगा, जो कि टेक्निकल एविडेंस के साथ।
श्रावणी मेला के पांचवें दिन भागलपुर के कमिश्नर दिनेश कुमार ने जिला के पदाधिकारियों के साथ धांधी बेलारी पंचायत में स्थित कांवरिया रेन सेंटर, कांवरिया विश्राम स्थल, स्वास्थ्य शिविर, कांवरिया पथ सहित अन्य सुविधा को लेकर स्थल निरीक्षण करते हुए जायजा लिया। साथ ही बाहर से आने वाले कांवरियों से भी फीडबैक लिए। इस दौरान कमिश्नर दिनेश कुमार एवं जिला पदाधिकारी डॉक्टर नवल किशोर चौधरी ने मीडिया को बताया कि श्रावणी मेला में कांवरिया को जो सुविधा दी गई है, जैसे कि कांवरिया विश्राम स्थल, स्वास्थ्य शिविर, रेन सेंटर, लाइट की व्यवस्था के साथ साफ सफाई पर विशेष ध्यान देने के लिए पदाधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश देते हुए स्थल निरीक्षण कर जायजा लिया गया है। कांवरियों को और बेहतर सुविधा देने के लिए कांवरियों से भी फीडबैक लिया गया है। कांवरियों ने अच्छी व्यवस्था की बात कही और कांवरियों को और बेहतर सुविधा देने के लिए विचार किया जा रहा है। निरीक्षण के दौरान जिला व प्रखंड के पदाधिकारी और कर्मचारी मौजूद थे।
क्या किया जा रहा है?
अभी आयुक्त महोदय के द्वारा निरीक्षण किया गया है और जो हम लोगों ने फीडबैक लिया है कांवरिया बंधुओं से, तो सभी लोगों ने अच्छा फीडबैक दिया है। लेकिन इसके बावजूद भी आयुक्त महोदय का निर्देश है कि हम लोग काफ़ी अच्छी व्यवस्था अपने सभी विभागों को लगा करके करें, जैसे पीने के पानी की व्यवस्था है, शौचालय की व्यवस्था है, स्नान घर की व्यवस्था है और खास करके वहाँ सफाई हो।
ऊपर कीजिए ना उसको।
जो अभी बालू कांवरिया पथ में बिछा हुआ है इसको रिप्लेनिशमेंट कराना है और उस पर वाटर स्प्रिंकलर से हम लोगों को पानी छिड़काव करना है। तो सभी का निर्देश है और हम लोग काफ़ी बेहतर तरीके से इसको निष्पादित
सर डिप्टी सीएम की ओर से उड़न दस्ता टीम का भी सर गठन के लिए आदेश दिया गया था सर, कुछ उस तरह का आदेश आया है सर कांवड़िया पथ की जांच के लिए?
प्रशासन में हम लोग उड़नदस्ता टीम रखे ही हुए हैं, क्यूआरटी जिसको हम लोग बोलते हैं, क्विक रिस्पॉन्स टीम, वो टीम हम लोगों ने पहले से गठित किया हुआ है। आ, लेकिन और भी यदि आ, कांवड़िया बंधुओं का कुछ हमें लगेगा कि हाँ कोई शिकायत है तो हम लोग उस टीम को और मजबूत करेंगे।
सर अभी आपने कुछ कांवरियों से बात की तो फीडबैक क्या मिला सर, कैसे मिला?
आप सभी लोग साथ में थे, सुन रहे थे, सभी कांवड़िया बंधुओं ने काफ़ी अच्छा फीडबैक दिया है और इसमें मैं सभी विभागों को धन्यवाद देता हूँ जिन्होंने इस तरीके से आयोजन किया है। साथ ही अपने मैं आयुक्त महोदय को धन्यवाद देता हूँ जिनका दिशा निर्देश हम लोग को हमेशा मिलता रहा है और हम लोग अच्छा कर रहे हैं।
Thank you.
Bhagalpur के नाथनगर के चंपानगर का रहने वाला भोला कुमार शाह ने 90 बिहार स्टेट जूनियर एवं सीनियर एथलीट चैंपियनशिप 2024 में बिहार की तरफ से गोल्ड मेडल जीतकर भागलपुर का नाम रोशन किया है। अभी तक भोला भागलपुर के साथ साथ देश के कई राज्यों और जिला में अपनी जीत का परचम लहरा चुका है। अब भोला नेशनल गेम खेलने के लिए अक्टूबर माह में भुवनेश्वर जाएगा। आपको बता दें कि भोला का पिता अशोक शाह मजदूरी करते हैं और मजदूरी करके भोला को आज इस मुकाम तक पहुंचाया है। भोला अपनी जीत का श्रेय माता पिता, दोस्त और अपने कोच कुंदन कुमार को देते हैं। भोला खेल की तैयारी नाथनगर स्थित सीटीएस मैदान में करता था।
बिहार में स्टेट में गोल्ड मेडल मिला है स्टेपल चेस में। एथलेटिक्स जो हुआ था स्पोर्ट्स से अभी उन्नीस से इक्कीस जून, उसी में हमको मिला है। अभी फ़िलहाल प्रैक्टिस करते थे होम ग्राउंड सी में। थोड़ा थोड़ा जानकारी मिला कि हमको डिस्ट्रिक्ट से भेजता है स्टेट खेलने के लिए। डिस्ट्रिक्ट में क्वालिफाई किए, फर्स्ट आए थे। फिर वहाँ से हमको स्टेट खेलने के लिए भेजा। स्टेट से भेजा जाएगा नेशनल खेलने के लिए केरल नवंबर में।
अभी फिर स्टेट के बाद फिर कहाँ जाइएगा?
यहीं होम ग्राउंड रहेंगे
इसके बाद फिर कहाँ खेलिएगा? इसके
केरल में,
कौन सा level?
National level, all India national.
कहाँ में प्रैक्टिस करते थे?
Practice करते थे होम ग्राउंड सी में,
और घर कहाँ है?
नाथनगर मस्कन वारीपुर।
क्या नाम है?
भोला कुमार शाह।
कितना दिन का ये मेहनत है?
दो साल का।
कोई ट्रेनर भी?
ट्रेनर है कुंदन भैया।
इसका श्रेय किसको देना चाहते हैं?
अपने दोस्त लोग को, कोच को और माता पिता।
अगर आप अपने बच्चों की हकलाहट, तुतलाहट या मूक बधिरता को लेकर चिंतित हैं या बढ़ती उम्र के साथ बहरेपन की समस्या से परेशान, तो चिंता छोड़िए, क्योंकि अब भागलपुर में आ गया है इन सब का समाधान। Nirala speech and hearing clinic. Audiology, speech therapy के साथ साथ विश्व स्तरीय best digital hearing aid with rechargeable and Bluetooth facility. तो आज ही सुनने की जांच कराएं तथा सुनने की मशीन लगवाएं। Nirala speech and hearing clinic. हमारा पता है बड़ी पोस्ट ऑफिस के सामने, मेट्रो मिर्ची रेस्टोरेंट तथा सेंट्रल बैंक वाले रोड में, bhagalpur. Mobile seven zero five zero one nine double three four one. हमारी दो और भी शाखाएं हैं, पूर्णिया में Panchvati complex, Bihar talkies road, line बाजार, पूर्णिया और अररिया में टाउन हॉल के सामने वाले मिर्जा गालिब रोड में एबी मेडिकल के समीप।
नमस्कार, मैं डॉक्टर अजय कुमार सिंह, शिशु रोग विशेषज्ञ।
बिहार झारखंड में अग्रणी मेरा स्नेह अस्पताल, जो सबसे पहले बिहार झारखंड में कृत्रिम श्वसन मशीन यहाँ आया, ब्लड गैस एनालाइजर आया और एक नया मशीन क्रिटिकल जो देर से देर से रोए बच्चे में इलाज में बहुत सक्सेसफुल है और वह विकलांगता से बचाता है और बचने की संभावना बढ़ती है। वह मशीन जो देर से रोया बच्चा है उसमें तीन डिग्री कम टेम्परेचर पर रखा जाता है और तीन दिन के लिए रखा जाता है, लेकिन वो छः घंटे के अंदर उसको उसमें रखना पड़ता है। तो आप इसका लाभ उठाएं। और दूसरी बात, जो आयुष्मान योजना है उसके तहत पाँच लाख का चिकित्सा आप अपने नवजात के लिए, बच्चों के लिए आप यहाँ उपलब्ध है, उसको ले सकते हैं। ध्यान रहे कि पाँच साल के कम के उम्र में के बच्चों को आयुष्मान कार्ड की अलग से ज़रूरत नहीं है। यदि आपके माता पिता का नाम है तो वो उसमें लाभुक हो सकता है और आप इसका लाभ उठा सकते हैं। धन्यवाद।
अपने उजड़े आसियाने को बसाने के लिए सबौर प्रखंड के इंग्लिश फरका गांव के बाढ़ पीड़ित पिछले दो साल से जिला पदाधिकारी कार्यालय का चक्कर लगा रहे हैं। दरअसल दो साल पूर्व सबौर प्रखंड की इंग्लिश फरका गांव के सैकड़ों घर गंगा में समा गए थे, जिसको लेकर उसी गांव के ग्रामीण पिछले दो साल से खुले आसमान में सबौर प्रखंड के मैदान में रहने को मजबूर हो गए हैं। इसके बाद लगातार बाढ़ पीड़ित अंचल कार्यालय से जिलाधिकारी कार्यालय का चक्कर काट रहे हैं, लेकिन अभी तक इन्हें उचित आश्वासन तक नहीं मिल पाया है। बाढ़ पीड़ित का कहना है कि हम लोग मेहनत मजदूरी करके पक्के मकान बनाए थे, जो कि गंगा नदी में समा गया। इसके बाद हम लोग सबौर प्रखंड के मैदान में खुले आसमान में रह रहे हैं। हम लोगों की कोई सुनने वाला नहीं है। आपको बता दें, सबौर प्रखंड का इंग्लिश फरका गांव बाढ़ प्रभावित क्षेत्र है। लगातार इस क्षेत्र के लोगों का मकान हर एक साल गंगा नदी में समा जाता है।
और आए हम लोग का घर कट गया है, दो कट्ठा वही जलावे ज़मीन है, सरकार दिया था, वो कट कट के गंगा जी में चला गया, मकान समेत इंदिरा निवास के घर था। रिक्शा चलाते हैं, हमारा दो दो गो लड़का जो है पतो है लेके भटक रहे हैं, ब्लॉक पन्नी तान तान के हम लोग सर हैं और रिक्शा उक्शा चलाते हैं तो खाते हैं।
क्या चाहते क्या हैं
हम लोग के ज़मीन <clears throat> चाहिए, घर हाँ, रहने के सर।
रहने के लिए?
कहाँ से आए हैं आप लोग?
हम लोग आए हैं यही सब और इंग्लिश फरका गांव का नाम है।
हाँ, किनसे मिलने के लिए?
<clears throat> यहाँ आए थे डीएम साहब के पास।
क्या क्या आश्वासन क्या मिला, मिले?
हाँ मिले, वहाँ जो एप्लीकेशन था वो हम लोग जमा किए, हाँ।
जमा कर।
आए थे ज़मीन के बारे में, घर गंगा में विलीन हो गया, रहने का ज़मीन चाहिए, घर बनाने का ज़मीन चाहिए, इसलिए हम यहाँ आए हैं।
कहाँ से लोग हैं?
इंग्लिश प्रकार से दो दो साल से इधर उधर भटक रहे हैं, ना ज़मीन मिला ना मुआवजा मिला।
डीएम साहब के पास ले लो।
डीएम सबके पास आए थे।
बेटोला
हाँ, भेंट तो किए।
की बोलते हैं?
बोला कि अभी अभी जाएगा सीओ साहब के पास, यहाँ से नोटिस तुरंत मुआवजा के लिए मिलेगा। जिसका मकान गिरा उसको एक लाख बीस हज़ार रुपया मिलेगी।
bhagalpur के एसएसपी आनंद कुमार के निर्देश पर जिले के सभी थाना क्षेत्र में अवैध शराब एवं मादक पदार्थ के विरुद्ध लगातार अभियान चलाया जा रहा है। इसी क्रम में औद्योगिक थाना क्षेत्र में दो चार पहिया वाहन से भारी मात्रा में विदेशी शराब को जब्त किया गया। इसी को लेकर bhagalpur के सिटी एसपी श्रीराज ने प्रेस वार्ता कर बताया कि औद्योगिक थाना क्षेत्र के थाना अध्यक्ष मुरलीधर शाह को गुप्त सूचना मिली कि झारखंड के रास्ते चार पहिया वाहन में भारी मात्रा में अवैध शराब लेकर तस्कर जा रहा है। इसी क्रम में औद्योगिक थाना क्षेत्र की पुलिस टीम ने सघन वाहन चेकिंग अभियान चलाया, जिसमें एक चार पहिया वाहन से एक सौ उनचालीस दशमलव पाँच लीटर शराब जब्त किया गया एवं वाहन चालक को भी गिरफ्तार किया गया। इसके बाद पुनः वाहन चेकिंग अभियान जारी रहा। इसी क्रम में एक बार फिर से चार पहिया वाहन से एक सौ नौ दशमलव पाँच लीटर शराब जब्त किया गया। सिटी एसपी ने बताया कि आगे भी इस तरह का अभियान जारी रहेगा।
दूसरा एक महत्वपूर्ण मामला जो कि शराब, विदेशी शराब की बरामदगी से संबंधित है, जो कि औद्योगिक थाना क्षेत्र अंतर्गत कल किया गया है, जिसमें कुल ढाई सौ लीटर विदेशी शराब बरामद किया गया है, दो चार पहिया वाहन और इसमें व्यक्ति का नाम प्रेम प्रकाश उर्फ दीपक कुमार, पिता पंकज सिंह, साकिन विक्रमशिला, जो कि कहलगांव का रहने वाला है। इसके पहले भी बाईपास थाना क्षेत्र अंतर्गत जो शराब की बरामदगी की गई थी एक दिन पहले भी, और लगातार इसमें जो दूसरी कार्रवाई जो कि औद्योगिक थाना क्षेत्र अंतर्गत की गई है, तो ये बड़ी उपलब्धि रही है bhagalpur पुलिस की। धन्यवाद।